हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं होली स्पेशल मावा गुजिया। आप सिर्फ सूजी से भी बना सकते हैं गुजिया। इसके लिए हम सबसे पहले डो तैयार करेंगे। दो कप मैदा लेंगे। बेट में आधा केजी मैदा है। सौ ग्राम रिफाइन ऑयल है।
One
Fourth cup refine oil या घी लेंगे। अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से रिफाइन मिलाकर मसल लिए हैं। आटा इस तरह से बंधने लगा है, देख सकते हैं। आटा में मोयम परफेक्ट रहेगा तो गुजिया कभी ख़राब नहीं होगा। परफेक्ट मोयम हुआ है मैदा में। आधा कप पानी लिए हैं, थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा गूनेंगे। डो ज़्यादा लूज नहीं करेंगे, टाइट ही रखेंगे। गुजिया बनाने के लिए डो टाइट ही रहना चाहिए। अब हमारा डो तैयार हो गया है। आधा घंटा रेस्ट के लिए रख देते हैं। इधर स्टफिंग तैयार करते हैं। अगर आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद है तो आप भूनकर ही ड्राई फ्रूट्स डालें, इससे गुजिया जल्दी ख़राब नहीं होता है। थोड़ा काजू बादाम लिए हैं, इसको अच्छी तरह घी में भून लेंगे। दो चम्मच घी डाले हैं। काजू बादाम भून गया है अच्छी तरह। अब हम निकाल लेते हैं। ठंडा करके इसे मोटा दरदरा मिक्सी में पीस लेंगे या काट लेंगे। उसी घी में हम एक कप सूजी को भून लेते हैं। पाँच से छः मिनट तक सूजी भूनेंगे। पाँच छः मिनट तक सूजी भून लिए हैं। अब हम मावा भूनेंगे। एक कप मावा है, इसको भी थोड़ा भून लेंगे। ये फ्रिज में था इसलिए थोड़ा ढीला हो गया है। घर में बनाया हुआ मावा है। इसको कलछी के सहायता से थोड़ा मैश कर लेंगे। गरम होने के बाद ये मैश होने लगता है। एक दो मिनट भून लेंगे। सूजी के साथ मिलाकर भून लेंगे दो मिनट तक।
दो मिनट तक भून लिए हैं। एक कटोरी नारियल पिसी हुई डाले हैं। गड़ी वाला जो सूखा नारियल होता है, उसको हम मिक्सी में ग्राइंड करके ले लिए थे। उसको भी एक से दो मिनट तक भून लेंगे। ड्राई फ्रूट्स को जो हम मिक्सी में दरदरा पीस के रखे हैं, उसको भी डाल देंगे। एक चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। सबको अच्छी तरह से मिला देंगे। सब अच्छी तरह भुन गया है। अब हम एक कप चीनी लिए हैं, इसको मिक्सी में पीस लेंगे अच्छी तरह से। ठंडा होने के बाद ही चीनी को हम मिला रहे हैं, गरम में नहीं मिलाएँगे। अच्छी तरह से चीनी मिला लेंगे। अब हम थोड़ा किशमिश डाल देंगे। किशमिश हम पहले डालना भूल गए थे, इसलिए हम अभी से भी डाल देते हैं थोड़ा किशमिश। गुजिया का स्टफिंग तैयार है। डो को आधा घंटा रेस्ट किया हुआ हो गया है। हम थोड़ा उसको हाथ से अच्छी तरह मसल देंगे। इस तरह से लंबा रोल कर लेंगे। लंबा रोल कर लिए हैं। अब हम छोटे छोटे पीसेस में काट लेंगे चाकू से। अब हम गोल गोल करके पूड़ी के शेप में बेल लेंगे। ना ही ज़्यादा पतला पूड़ी बेलेंगे और ना ही ज़्यादा मोटा। इस तरह से हम पूड़ी बेल लेंगे।
अब हम इतना सारा पूड़ी बेल लिए हैं। अब हम स्टफिंग भरेंगे पूड़ी में। सांचा में इस तरह रख कर पानी लगा लेंगे किनारे किनारे। दोनों साइड एक एक चम्मच करके स्टफिंग डालेंगे और दबा देंगे अच्छी तरह से। एक्स्ट्रा जो आटा बचा है उसको काट कर निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुजिया भरकर तैयार हुआ है। ये पूड़ी थोड़ा छोटा लग रहा था, इसलिए हम थोड़ा उसको बेल कर और बड़ा किए। इसी तरह से हम सारे गुजिया भर लेंगे। किनारे किनारे पानी लगाएँगे। पानी लगाने से गुजिया फटता नहीं है, चिपका हुआ रहता है और उसके अंदर तेल नहीं घुसते हैं। दो चम्मच स्टफिंग डालेंगे। दबाते हुए एक्स्ट्रा आटा जो बचेगा उसको काट कर निकाल लेंगे। बचे हुए आटा को पॉलीथीन में रखेंगे। बाहर रखने से आटा में पपड़ियाँ आ जाएगी और पूड़ी बेलने में दिक्कत होगा। आप देख सकते हैं ये भी गुजिया कितना अच्छा भरकर तैयार हुआ है। इधर कढ़ाई में रिफाइन ऑयल गरम हो रहा है। इतना सारा गुजिया हम भर लिए हैं, तब तक इसको हम तलने के लिए रख देते हैं। तेल को ज़्यादा गरम नहीं करेंगे, लो ही फ्लेम में गुजिया तलेंगे, नहीं तो गुजिया में जल्दी से कलर आ जाएगा और अंदर पकेगा नहीं। ज़्यादा हाई फ्लेम में करेंगे तो गुजिया जलने लगेगा। एक से दो मिनट हो गया है, गुजिया फूल गया है अच्छी तरह से। अब हम धीरे धीरे दूसरी ओर पलट देंगे।
एकदम फुला फुला गुजिया बना है। इधर तब तक पक रहा है। दूसरे बेच तलने के लिए भी पूड़ी बेल लेते हैं। फिर उसी तरह हम गुजिया भरकर तैयार करते जाएँगे और तलते जाएँगे। उसी तरह से चारों किनारे में पानी लगाएँगे।
गुजिया होली का खास मिठाई है। इसको बनाना बहुत ही ज़रूरी होता है होली में।
दो चम्मच स्टफिंग डालेंगे। सांचा को दबाते हुए एक्स्ट्रा जो आटा बचेंगे उसको काट कर निकाल लेंगे और बाकी बचे हुए आटा के साथ मिलाकर रखेंगे। इससे आटा सूखेंगे नहीं।
पॉलीथीन में रखेंगे।
आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुजिया भरकर तैयार हो रहा है। इधर गुजिया गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम इसको छन्नी की सहायता से निकाल लेते हैं। पेपर में रखेंगे, इससे एक्स्ट्रा जो ऑयल रहेगा पेपर सोख लेगा। आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुजिया बनकर तैयार हुआ है। अब हम दूसरे बेच भी इसी तरह डालकर तल लेते हैं। गैस को एकदम लो फ्लेम में ही रखना है, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे।
गुजिया को अलट पलट कर गोल्डन ब्राउन
होने तक पका लेंगे। आपको जैसा कलर पसंद आए आप उस हिसाब से पका सकते हैं गुजिया को। गुजिया बहुत अच्छा बनकर तैयार हुआ है, एकदम फुला फुला गोल्डन ब्राउन हो गया है गुजिया। इसी तरह से हम सारा गुजिया बना लेंगे और तल लेंगे। गुजिया हमारा तैयार हो गया है। अब हम निकाल लेते हैं छन्नी की सहायता से। हम सारा गुजिया बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा गुजिया बनकर तैयार हुआ है। एकदम फुला फुला सॉफ्ट गुजिया बना है।
होली स्पेशल गुजिया। होली में बहुत सारे पकवान बनते हैं, लेकिन गुजिया के बिना
सारा पकवान फीका पड़ जाता है।
त्यौहार अच्छे नहीं लगते हैं। आप इस तरह से गुजिया बनाइए और होली में मेहमानों के साथ एंजॉय कीजिए। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया गुजिया बनकर तैयार हुआ है, एकदम फूला फूला सॉफ्ट गुजिया। हम आपको एक गुजिया तोड़कर दिखा रहे हैं, कितना आसान से टूट रहा है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा सॉफ्ट गुजिया बना है, स्टफिंग भी भरा हुआ है।
Thank you friends. अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Okay, bye.